Lahsun me pilapan आ रहा है तो उसमें ऐसा क्या डालें जिससे पीलापन दूर हो जाए और पौधा फिर से हरा भरा हो जाए। किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लहसुन की चोटियां पीली पड़कर सूख क्यों जाती हैं, इसके पीछे क्या कारण है और आप लहसुन को फिर से हरा भरा किस प्रकार से बना सकते हैं। लहसुन की बम्पर पैदावार तभी प्राप्त होगी जब लहसुन का पौधा शुरुआत से लेकर अंत तक हरा भरा और स्वस्थ रहेगा। लेकिन लहसुन में अनेकों प्रकार के रोग आते हैं, कई प्रकार से पीलापन आता है, उसके अलावा जड़ में कीड़ा लग जाता है, फंगस लग जाती है, जिसके कारण लहसुन की हमें बम्पर पैदावार नहीं मिल पाती है। इसलिए आज के इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे कि लहसुन की पत्तियों के जो ऊपरी सिरे पीले पड़कर सूखते हैं उसके पीछे क्या कारण होते हैं और आप उसको ठीक करने के लिए क्या-क्या उपाय अपना सकते हैं। तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटी के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। अब अगर हम लहसुन की चोटियां सूखने के कारण और उनके उपाय के बारे में बात करें तो लहसुन की चोटियां सूखने के कई कारण हो सकते हैं, जिसमें से पहला कारण मौसम में लगातार परिवर्तन भी होता है। अगर आपके क्षेत्र में मौसम में लगातार परिवर्तन हो रहा है, किसी दिन घने बादल छाए रहते हैं और किसी दिन तेज धूप निकलती है, तो ऐसी कंडीशन में लहसुन की पत्तियों पर फंगस लगने के चांस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। फंगस अगर आपके पौधे की पत्तियों पर लग रही हैं तो पत्तियों पर सफ़ेद और पीले रंग के धब्बे आपको दिखाई देंगे और उसके बाद पौधे की जो पत्तियों की चोटियां होती हैं वह पीली पड़कर सूखना स्टार्ट हो जाती हैं। अगर मौसम में लगातार परिवर्तन हो रहा है तो मैं आपको राय दूंगा कि आप सल्फर पाउडर का स्प्रे करें। आप एक पंद्रह लीटर वाले पंप में पचास ग्राम सल्फर पाउडर डाल के उसका स्प्रे करोगे तो सल्फर एक फंगिसाइड होने के कारण पौधे पर फंगस पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगी। किसान भाइयों, चोटियाँ सूखने का दूसरा कारण नाइट्रोजन की कमी भी हो सकता है। अगर पौधे में नाइट्रोजन की कमी होती है तो उसका सबसे पहला लक्षण यही दिखाई देता है कि पौधे की चोटियाँ पीली पड़ना शुरू हो जाती हैं। अगर आपने लहसुन के खेत में यूरिया का प्रयोग नहीं किया है या फिर आपने किसी भी प्रकार से नाइट्रोजन पौधे को नहीं दी है तो आप जल्दी से यूरिया का प्रयोग करें। और आपने अगर यूरिया का प्रयोग कर दिया है तो फिर आप डबल में यूरिया ना डालें, क्योंकि उसके पीछे और भी कुछ कारण हो सकते हैं। किसान भाइयों, अगर हम खेत की जुताई करते हैं उस समय खेत की अच्छे तरीके से जुताई नहीं करते हैं और जल्दी जल्दी में लहसुन की बुआई कर देते हैं तो लहसुन की जड़ों का विकास अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है, जिसके कारण भी लहसुन की चोटियाँ सूखने की समस्या दिखाई दे सकती हैं। तो अगर आपने जुताई सही तरीके से की है और आपकी चोटियाँ सूख रही हैं तो उसके पीछे कुछ अन्य कारण भी हो सकते हैं। और किसान भाइयों, इसका चौथा कारण यह भी हो सकता है पानी का ज़्यादा भराव। यह चीज़ किसान भाइयों ने नोटिस की होगी कि अगर आपने लहसुन में पानी लगाए हैं और उसके एक दो दिन बाद बारिश हो गई या फिर किसी अन्य कारण से आपके लहसुन में पानी चला गया है तो उस Lahsun me pilapan काफ़ी ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलता है। तो आप लहसुन की जब भी सिंचाई करते हैं तो ध्यान रखें, खेत में नमी मौजूद हो तो आप सिंचाई ना करें, नमी खत्म होने के बाद ही सिंचाई करें। उसके अलावा क्यारियों के अंत में पानी का ज़्यादा भराव ना होने दें। अगर बारिश आ जाती है अचानक से तो आप जल निकासी की उचित व्यवस्था करें। किसान भाइयों, उसके अलावा जो आपने बीज की बुआई की है उसके ऊपर भी यह रोग काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि जो ऊटी लहसुन होता है उसका बीज बाहर से मंगवाना पड़ता है। तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि जो ऊटी लहसुन होता है उसमें कभी भी पीलापन की समस्या नहीं आती है। बहुत कम परसेंट ऊटी Lahsun me pilapan की समस्या आती है। जबकि जो देसी लहसुन होता है, जिस लहसुन का बीज हमारे पास ही होता है, तो उस लहसुन की अगर आप बुआई करते हैं तो उस लहसुन में आपको पीलापन की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। तो बीज के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में डिपेंड करता है, क्योंकि आप अपने एरिया को छोड़कर दूसरे एरिया से अगर बीज मंगवाते हैं तो उस बीज से जो पौधा अंकुरित होगा वह शुरुआत से अच्छी ग्रोथ करेगा, उस पौधे में पीलापन नहीं आएगा और उस बीज की पैदावार भी ज़्यादा निकलेगी। तो ये बीज के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आप हर साल एक ही बीज की बुआई करते आ रहे हैं तो आपके लहसुन में यह समस्या काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको देखने को मिलेगी। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने डिटेल के साथ बात की लहसुन की चोटियाँ सूखने के कारण और उनके उपाय के बारे में। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।